what is the value of this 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 और इसका मान बताना है कि क्या होने वाला है ठीक है यह सवाल जो इना बहुत आसान है और इसका आंसर अगर देखते ही expression मुझे पता चल रहा है कि इसका 6 होगा answer मैं आपको समझाता हूँ कैसे मैंने किया दू तरीके हैं दुनों बताता हूँ कि सवाल examiner ने क्या सो सोचा है मैं आपको बताता हूँ examiner ने सिर्फ यह सोचा है क्योंकि देखिए वह आपसे यह expect नहीं कर रहा है कि इसका square निकाल के minus करो नहीं वह आपसे expect यह कर रहा है कि इस number को आप ध्यान से देखो और यह सोचो कि यह दूरों नमबर जो 1005 और 1007 है यह equidistant है 1006 से मतलब I can write these numbers says 1006 plus 1 and 1006 minus 1 ऐसे मैं लिख सकता हूँ equidistant है ठीक है तो यह जब मैं लिखोंगा तो मुझे यह number क्या मिलेगा 1006 whole square minus 1 square बढ़ चुकि यह minus यहाँ पर already है तो यह plus 1 square हो गया तो देखिए यह number देखते हैं इसमें इसका 1006 से क्या relationship है plus 2 minus 2 है यह plus 2 है यह minus 2 है आपका plus sign लगा हुआ तो आपका होगे यह है 1006 whole square minus 2 square यहाँ पर है यहाँ पर 1006 के respect में आप gap ज़रा दिखना क्या है minus 3 and plus 3 यह हो गया 1006 whole square plus 3 square ठीक है आप देखिए आपका final answer जो बना वो बना 1 square minus 2 square plus 3 square यह हो गया 1 minus 4 plus 9 क्या रहा है 6 तो यह value आगई आपकी 6 यह तो हो गया इस question का logic यह कैसे बनाया गया है ठीक है इसमें कुछ नहीं हुआ कि उन्होंने अपने मन से एक number लिख लिया 1 square देखिए उनकी एक्छा यह थी 1 square minus 2 square plus 3 square लाना बस इसी को उन्होंने convert कर दिया इस form में कि आपका equation खड़ा करने का लेकिन दूसरा तरीका भी था सर कि क्यों ना unit digit match कर लेते इतना समय की बरबादी क्यों कर रहा है ठीक है तो वह ज्यादा बहुतर तरीका थे यहां पर कि इसको यह भी सूचने की जरूद नहीं थी यहां पर आपके इसका 6 का square लिया तो last में 6 आएगा लिख दिया 7 और 5 का unit digit क्या होगा 5 होगा 8 और 4 का unit digit क्या होगा 2 होगा 9 और 3 का unit digit क्या होगा 7 लिख दिया अब जहां से देखना यहां पर यहां पर unit digit जो positive number से इनका Sum क्या देजेगा 8 और जो negative number से इनका sum unit तो यूनिट डिजट जो आने वाला है वो 6 आने वाला है एक ही नंबर पॉसबल है पहला है ठीक है हमें exact difference क्यों निकाले हैं हम यूनिट डिजट को match करा ले रहे हैं सारे option में यूनिट डिफरेंट दी हुई थी तो आपको unique answer मिलना था वह आपने match कर लिया हो गया आपको कु जीवन में इस्तेमाल करेगा कुछ और करने के लिए